आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं गौरव श्रीवास्तव। आप हमारे साथ देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम बात अपने देश की। यूं तो देश में कई तरह के मुद्दे से ज्वलंत है, पर उन मुद्दों की बात ना करके हम उन मुद्दों की बात करेंगे जो लगातार देश में अमर हो चुके हैं। और ये मुद्दे देश में आज नहीं, ये बात आधुनिक युग की नहीं है, ये मुद्दे आदिकाल से यानी वैदिक काल से हमारे देश में समस्याओं को हमेशा से जन्म देते आ रहे हैं और ऐसे मुद्दे बन चुके हैं जिनका अब तक निदान नहीं हो सका है। और इतना बड़ा मुद्दा है कि जिसका हम सोचते हैं, क्योंकि समाज की बहुत तह तक ये मुद्दा जा चुका है और समाज का बच्चा बच्चा, बूढ़ा बुजुर्ग, हर आदमी जानता है कि मुद्दा क्या है। और जैसा कि भारत विभिन्नताओं का देश है, संस्कृति विभिन्न है, विविधता से भरी है हमारे देश में, और तमाम तरह की जो है प्राचीन कुप्रथाएं चल रही हैं, जिसमें बाल विवाह की बात करें, हालांकि उस जो प्रथा है उसका बहुत कुछ हद तक निराकरण कर लिया गया है। दूसरी प्रथा की बात करें तो वो सती प्रथा थी, उसका भी अब निराकरण कर लिया गया है और अब सती प्रथा जो प्रथा है वो देश में कहीं भी लागू नहीं होती है। पर एक प्रथा और है जो कि लगातार हमारे देश में दानों का रूप ले चुकी है और उस दानस के, के रूप में ये लगातार हमारे देश की महिलाओं का और बेटियों का भक्षण करता नजर आ रहा है। जी हाँ, वो प्रथा का नाम है दहेज प्रथा। दहेज प्रथा, यूं तो दहेज प्रथा की अगर हम शुरुआत की बात करें तो वैदिक काल से इसकी शुरुआत हुई है। हस्तु के रूप में इसकी शुरुआत हुई। कहा जाता रहा कि जब किसी बिटिया की शादी होती थी तो जो बिटिया का बाप होता था, पिता होता था, वो बिटिया के साथ, अपनी बच्ची के साथ कुछ तोहफे शादी के समय उपहार में देता था और हस्तु के नाम से इसको कहा जाता था। कहा जाता था कि ये व्यवस्था है और व्यवस्था के तहत हम इस तोहफों को अपनी बिटिया को शादी के समय देते हैं। ये प्रथा थी और ये प्रथा चलते चलते दहेज में बदल गई और तमाम तरह के जो व्यवस्थाएं हैं वो अब इस तमाम तरह की जो कुप्रथाएं हैं वो अब इस प्रथा के साथ जुड़ गई हैं। कैसे जुड़ गई हैं? क्योंकि ये दहेज लेते हैं तो उसके साथ साथ बात होती है उत्पीड़न की, दहेज देते हैं तो बात होती है समस्याओं की, दहेज देते हैं तो बात होती है मौत की। क्योंकि जिस तरह से लगातार दहेज के मामले बढ़ रहे हैं वो अपने आप में एक बहुत बड़ी चिंता का विषय है। मैं अगर बात करूं, मैंने आपको बताया प्राचीन काल से शुरुआत हुई वैदिक काल से, उसके बाद मध्यकाल में भी ये जो दस्तूर है दस्तूर जारी रहा और लगातार लोग दहेज लेते रहे।
उसके बाद जब आधुनिक युग आया, यानी अंग्रेजों के बाद का युग, और उसके बात करें तो उन्नीस सौ सैंतालीस में वहाँ देश आज़ाद हुआ। उसके बाद लगातार कोशिश की गई कि इस प्रथा को रोका जाए, पर अंग्रेजों के समय भी प्रथा बिल्कुल चरम पर रही। उसके बाद भी इस प्रथा पर कोई रोक नहीं लग पाई और उन्नीस सौ इकसठ में इसके खिलाफ कानून बनाया गया और जो वहतु के नाम से वैदिक काल में फेमस थी, प्रसिद्ध थी, उसको दहेज प्रथा के नाम से यहाँ पर एक दहेज निषेध अधिनियम लाया गया। उसके तहत कहा गया कि अब दहेज मांगना, दहेज देना, दहेज लेना, दहेज के लिए उकसाना भी एक अपराध है और इसमें दहेज उत्पीड़न के चलते चार सौ अंठानवे बी के तहत यहाँ सजा दी जाएगी और सजा भी तीन से पाँच साल की रहेगी और साथ ही साथ यहाँ पर पंद्रह हजार रुपये का जुर्माना रहेगा। और इस नियम के तहत यह भी कहा गया कि गिरफ्तारियां होंगी और किसी भी महिला का शोषण यहाँ पर नहीं हो पाएगा। पर जब हम इस कानून की बात करते हैं तो बड़ा एक प्रकार से पक्ष लगता है कि हाँ, कानून ने बहुत कुछ किया है। पर जब हम इस कानून के सापेक्ष दूसरी तरफ देखते हैं तो देखते हैं कि हमारे देश में प्रति डेढ़ घंटे में एक महिला की मौत दहेज प्रथा के कारण हो जाती है। यानी यानी आपका एक दिन में लगभग लगभग बीस महिलाएं दहेज के दानव की बलि चढ़ जाती हैं। और अगर ये आंकड़ा हम साल का लें तो लगभग लगभग छह हजार से ज्यादा महिलाएं दहेज उत्पीड़न के कारण मौत के मुंह में चली जाती हैं। उनको जला दिया जाता है या वो आत्महत्या कर लेती है या घिसट घिसट के वो मौत के आगोश में चली जाती है। यह आंकड़ा रहा। और अगर इस आंकड़े की हम बात करें तो एक रिपोर्ट के अनुसार यह भी कहा गया, बताया गया है कि 2013 से 2015 के बीच, यानी पिछले दो हज़ार तेरह, चौदह, पंद्रह, इन बीते तीन साल में, ये केंद्र सरकार का एक आंकड़ा था कि, और ये जुलाई 2015 में जारी किया गया था, तो कहा गया था कि 2012 जुलाई से अगर शुरुआत करेंगे तो 12, 13, 14, 15, 15 में जुलाई के जो आंकड़े दिए गए थे, कहा गए थे कि सत्ताईस हजार सात सौ इकहत्तर महिलाओं की मौत हो गई है दहेज के कारण, यानी दहेज की व्यवस्था के कारण। यूं तो हमारे समाज में दहेज लेना अपराध, दहेज देना अपराध, दहेज के लिए उकसाना अपराध, दहेज की बात करना अपराध, पर जब हम बात करते हैं दहेज को ना लेने देने की, पर यहां पर कोई अपराध नहीं होता। खुलेआम हमारे देश में दहेज मांगा जाता है, दहेज दिया जाता है। भाई जाहिर सी बात है, जब दहेज मांगा नहीं जाएगा तो दहेज देना क्यों?
पर यहाँ पर हमारा अधिनियम जो बोलता है वो ये बोलता है कि दहेज लेना भी अपराध है और दहेज देना भी अपराध है। पर दहेज दें क्यों नहीं भाई? मजबूरी, अगर अपनी बिटिया की शादी करनी है, अपनी पुत्री की शादी करनी है, अच्छे घर में उसको भेजना है, तो वहाँ पर जितना अच्छा कमाऊ लड़का होगा दहेज की मांग उतनी अच्छी होगी। सरकारी नौकरी में होगा तो दहेज की मांग 10 से 15 लाख भी हो सकती है। प्राइवेट में नौकरी होगा तो ये मान लीजिए 10 से 12 लाख भी हो सकता है। और अगर चतुर्थ और तृतीय श्रेणी का अगर आदमी होगा, लड़का होगा, तो जो दहेज की मांग है 5 से 8 लाख तक में होगी। यहाँ पर गाड़ी भी होगी, कपड़े भी होंगे, नगर भी होगा और खुले मुंह से यहाँ पर दहेज मांग और मांगा जाता है। उसके बाद एक समस्या और लगातार गंभीर होती जा रही है कि दहेज तो यहाँ दिया ही जा रहा है, साथ ही साथ दहेज के बाद यहाँ पर तलाक के मामले भी लगातार आ रहे हैं। अगर आप परिवारवाद न्यायालय जाएंगे और यहाँ पर आप अवलोकन करेंगे तो आपको नजर आएगा कि वहां पर हाल में ही शादी के बंधन में बंधे कुछ जोड़े वहां पर तलाक के लिए कतारें लगाए नजर आएंगे। ये कतारें क्यों हैं? ये कतारें इसलिए हैं क्योंकि जब आप दहेज के माध्यम से किसी लड़का लड़की की शादी करते हैं बिना मर्जी के और अपना एक व्यवस्था देखते हैं कि हाँ लड़का अच्छा है, लड़की अगर लड़की का अगर लड़का अच्छी भी नहीं है और अगर दहेज मिल रहा है तो हम लड़के को शादी कर देंगे। और यही वजह होती है कि बाद में सामंजस्य नहीं बैठ पाता, लगातार सामाजिक विघटन यानी कि शादी के टूटने की खबरें आती है। और परिवारवाद न्यायालय में आप जाके देख सकते हैं कि इस तरह के जोड़े आपको नजर आएंगे जो कि बिल्कुल युवा है और हाल में ही शादी के महत्वपूर्ण और पवित्र बंधन में बंधे हैं और इसमें कोई धर्म अलग नहीं है, इसी सभी धर्म के लोग शामिल हैं। तो सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह है कि हम जो प्रथा लेके चले आ रहे हैं सदियों से, हमारा देश विविधताओं का देश है, संस्कृति अलग अलग है, भाषा अलग है, परिवेश अलग है, खानपान अलग है, पर जो दहेज की जो प्रथा है ना वो हमारे सारे देश में एक हिसाब से है। इसमें ना कोई संस्कृति खराब करती है, ना धार्मिक मान्यता इसको रोकती है, ना कोई कानून इसको रोकता है, ना कोई व्यवस्था इसको रोकती है, ना यहाँ पर कोई संगठन इसको रोकता है। और सारे देश में बिल्कुल सार्वभौमिक तौर पे, सार्वभौमिक यानी बिल्कुल प्रत्यक्ष तौर पे ये व्यवस्था नजर आती है। चाहे उत्तर भारत की बात करें, चाहे मध्य भारत की बात करें, चाहे पश्चिमी भारत की बात करें और चाहे पूर्व भारत की बात करें, चाहे दक्षिण भारत की बात करें, सभी जगह आपको ये प्रथा आराम से चलती नजर आएगी, क्योंकि कानून ऐसा है। क्योंकि अगर दहेज से हत्या हो जाती है, दहेज से लड़की मार दी जाती है, मर जाती है, तो 304 बी के तहत मुकदमा दर्ज होता है, उसके बाद गिरफ्तारियां होती है, उसके बाद कमजोर साक्ष्य के अभाव में लोग छूट जाते हैं या मजबूर पैरवी करके लोग छूट जाते हैं। और अगर लड़की के माँ बाप गरीब है, कमजोर है, तो सोने पे सुहागा, फिर तो कोई दिक्कत ही नहीं है।
कानून को किस तरह से तोड़ मरोड़ कर व्यवस्थित कर दिया जाता है वहां पर, और कमजोर साक्ष्य के अभाव में वो लोग छूट जाते हैं। पर जान किसकी जाती है? एक नारी की। वो नारी जो अलग तरह के सपने लेके एक नए परिवार में जाती है, वो परिवार जिसको वो जानती तक नहीं, उस परिवार में जब वो जाती है, उसके पिता एक सारी जिंदगी की पूंजी लगाकर उसकी शादी करते हैं, दहेज देते हैं, और जब वो दूसरे घर में जाती है तो एक सुखे सुनहरे सपनों के साथ जाती है, सोचती है यहाँ पर हमको परिवार मिलेगा। पर जब वो परिवार उसको मारता है, जब वो परिवार उसको उत्पीड़न करता है, जब वो परिवार उसके ऊपर कष्ट ढाता है, और जब वो परिवार उसकी जान ले लेता है, आग तक लगा देता है। अगर हम दहेज हत्या की बात करें तो दहेज हत्या में 30 से 40% के मामले आग लगाने के मिलेंगे या फांसी से लटकने के मिलेंगे, और ये मामले करे जाते हैं क्योंकि कोई आग लगाता नहीं और कोई फांसी पे अकेले लटक नहीं सकता इतनी जल्दी। और जो आंकड़े हैं वो आंकड़े ये स्पष्ट करते हैं कि दहेज का जो दानव है वो लगातार हमारे देश की नारी शक्ति को लीलता चला जा रहा है, और हम केवल एक दर्शक के नाते, एक श्रोता के नाते इसको सुन रहे हैं और देख रहे हैं। शायद ही कोई दिन का कोई अखबार या समाचार पत्र ऐसा होगा जिसमें कोई बारात ना लौटी हो, शायद ही कोई अखबार या समाचार पत्र ऐसा होगा जिसमें किसी दहेज हत्या की बात ना की हो, क्योंकि मैंने आपको बताया कि आंकड़े बोलते हैं कि प्रत्येक डेढ़ घंटे के अंदर एक महिला की मौत दहेज उत्पीड़न के कारण होती है। हमारे देश का आंकड़ा है, और यह आंकड़ा हवा का आंकड़ा नहीं है, ये रिपोर्ट है जो मैं आपको बता रहा हूं। यानी देश में 6000 से ज्यादा महिलाएं प्रति वर्ष दहेज मामलों के चलते मौत के मुंह में चली जाती हैं, मर जाती हैं। और उनका परिवार, जो उनका पिता होता है, जो उनकी माँ होती है, वो अपनी जो जिस बेटे को उन्होंने सुनहरे सपनों के साथ उसे ससुराल में भेजा था, वो केवल और केवल कोर्ट में केस लड़ते लड़ते रह जाते हैं। अगर मजबूत है तो लड़ते हैं तो सजा भी होती है, अगर कमजोर हैं, मजबूर है, पैसे से लाचार है तो सजा भी नहीं होती है, और कमतर सजा में दहेज के राक्षस छूट जाते हैं। मैं राक्षस इसलिए बोलूंगा कि दहेज को दाना बोलूंगा तो दहेज को पालन करने वाले को राक्षस बोलना कोई गलत नहीं है, और यही संज्ञा उनके लिए लाजमी भी है। आज हम तमाम तरह की महिला सशक्तिकरण की बात करते हैं, हम बेटी पर बचाओ बेटी पढ़ाओ का नारे की बात करते हैं, हम बेटियों को आगे बढ़ाने की बात करते हैं। वो बेटियां जो हमारे देश की सीमा की सुरक्षा भी करती हैं, और वो बेटियां जो आज समाज को आगे बढ़ा कर ले जा रही हैं, वो बेटियां जो युद्धक विमान भी चला रही हैं, और वो बेटियां जो आज देश की महत्वपूर्ण संस्थाओं में बड़े पदों पर बैठी हुई हैं, और वो बेटी जो आज देश में बड़े-बड़े पदों पर आसीन होकर बड़े-बड़े निर्णय ले रही हैं, चाहे वित्त मंत्रालय हो और चाहे विदेश मंत्रालय हो, चाहे बड़े-बड़े मंत्रालय हो।
तो जहां पर हम बेटियों को आगे बढ़ाने की बात करते हैं, उनको संवैधानिक रूप से व्यवस्था करते हैं कि वो संवैधानिक रूप से और आगे बढ़ें, उनका मत प्रतिशत ज्यादा हो, उनकी जो बढ़ चढ़ के राजनीति में हिस्सा लें, आगे बढ़ें। पर जब वही बात बेटियों के शादी की आती है, बेटियों के उत्पीड़न की आती है, दहेज उत्पीड़न की आती है, हत्या की आती है, तो ये मामले कहीं ना कहीं ये बातें केवल और केवल नाकाफी साबित होती हैं, केवल नाम साबित होती हैं। पहले हम देखते थे कि चार सौ अंठानवे बी के तहत गिरफ्तारी हो जाती थी, पर उसके बाद भी उस पर भी तमाम चर्चा हुई और बड़ा निर्णय आया। बड़ा निर्णय के तहत ये कहा गया कि चार सौ अंठानवे बी के तहत तुरंत गिरफ्तारी ना हो, यानी दहेज उत्पीड़न, दहेज हिंसा के तहत तुरंत गिरफ्तारी ना हो। तो ये तो इनको बल मिल गया। भाई मेरा मानना यह है कि जो हमारे कानून है, जो संशोधन कानून है, जो लगातार इस दानों को खत्म करने के लिए प्रयास कर रहे हैं, खत्म क्यों नहीं हो रहा है? और यहां पर खत्म करने के लिए आपको बनाने होंगे कठोर कानून। मैं मानता हूं कई बार इस कानून का दुरुपयोग भी होता है, दुरुपयोग के माध्यम से लोग अपनी बेटियों के माध्यम से तमाम लोगों के साथ गलत भी करते हैं, पर वो मामले कुछ ऐसे ही होते हैं, कुछ प्रतिशत मामले ऐसे होते हैं। मामले कुछ प्रतिशत ऐसे ही बोलूंगा क्योंकि दहेज उत्पीड़न के चलते महिलाओं की मौत छह हजार से ज्यादा हो रही है, पर पुरुष की मौत नहीं हो रही है। तो जब तक मौत नहीं तो आंकड़ा कैसा? और मौत के आंकड़े बताते हैं कि यहाँ पर दहेज की प्रथा के कारण सबसे ज्यादा समाज में शोषित केवल केवल महिलाएं हो रही हैं। पुरुषों का अगर एक, एक प्रतिशत शोषण यहाँ हुआ होगा गलत मामले के मैनिपुलेटेड मामला होगा तो वो अलग बात है। पर यहाँ पर जिस तरह से हम देख रहे हैं कि दहेज के मामलों के चलते लगातार मौत हो रही है। मैंने आपको तेरह से पंद्रह तक का मामला बताया, चौबीस हजार सात सौ इकहत्तर महिलाओं की मौत हुई, बड़ा मामला है। छह हजार से ज्यादा महिलाएं प्रतिवर्ष मारी जा रही हैं, बहुत बड़ी मामला है। देश में हर डेढ़ घंटे में एक महिला की दहेज के कारण मृत्यु हो जाती है, बहुत बड़ा मामला है। और साथ ही साथ मैं आपको ये बता रहा हूं कि आप कोई भी दिन का अखबार और पत्रिका खोल लीजिए, कोई ना कोई खबर आपको दहेज हत्या, दहेज उत्पीड़न के से जरूर जरूर मिलेगी। और मैंने आपको बताया कई बार महिला ही फायदा उठाती है इन धाराओं का, कि अगर पुरुष अच्छा है तब भी उसको उत्पीड़न के माध्यम से इन धाराओं का दुरुपयोग करती है। पर मैंने आपको ये बताया कि उन मामले, वो मामले कुछ एक हैं, कुछ एक मामले हैं, क्योंकि वहां पर किसी की मौत नहीं हो रही, पर जहां पर मौत होती है तो वो मामला संवेदनशील हो जाता है। और मैंने आपको ये भी बताया है कि जिस तरह से आज दहेज को लेके कोई बड़ा कानून नहीं बन रहा है, बड़ी व्यवस्था नहीं हो रही है, और जब तक हम कोई कठोर नियम नहीं बनाएंगे, कठोर कानून नहीं बनाएंगे, तुरंत गिरफ्तारी नहीं करेंगे, जांच के बाद उनको सजा नहीं देंगे, और ऐसी धाराएं बनानी है, ऐसी सजा बनानी है, इस तरह की धाराएं वहां पर रखनी है कि कहीं से भी जो उस बिटिया का हत्यारा है वो राहत ना पा पाए। वो देश की जिला अदालत से लेकर हाई कोर्ट जाए, सुप्रीम कोर्ट जाए, पर उसकी सजा केवल एक और होनी चाहिए, वो होनी चाहिए उम्र कैद या फांसी, क्योंकि मौत की सजा केवल मौत होती है।
मैं अपने कार्यक्रम से यहाँ पर न्याय तंत्र को कोई सलाह नहीं देना नहीं चाहता हूँ, पर मेरा मानना यह है कि अगर आप कठोर नियम बनाएंगे, कठोर कानून बनाएंगे, तो निश्चित रूप से समाज में कुछ परिदृश्य बदलेगा। और यहाँ पर जागरूक करने के बाद हम जरूर करते हैं, पर यहाँ पर जागरूक कोई होता नहीं है। पिक्चरें भी आई, स्टोरी भी आई, कई तरह की डॉक्यूमेंट्री भी आती हैं, पर हम देखते हैं कि लगातार दहेज के कारण या फिर बारातें वापस लौट जाती है। अभी हाल का एक मामला रहा है उत्तर प्रदेश के एक जिले का, जहां पर शादी के फेरे होने जा रहे थे, जयमाल हो चुकी थी, और जब फेरे के समय लड़की के बाप से कहा गया कि आप दस लाख रुपए हमको दीजिए और गाड़ी दीजिए, तभी फेरे पूरे होंगे। जब लड़के ने, लड़की के बाप ने कहा कि मेरा पास पैसा नहीं है, जो पैसा था मैं शादी में खर्च कर चुका हूं, तो तत्काल रूप से वो बारात वहां से वापस लौट गई। बारातियों संग दूल्हा वापस चला गया, कहा ये शादी नहीं सकती जब तक आप दहेज नहीं देंगे। और बाद में फैसला अब क्या होगा, मामला कानून के पास गया, दोनों पक्षों को बुलाया गया। अब बाद में यही होना है कि उसमें सहमति बनेगी और जो पैसा खर्च हुआ वो वापस करना होगा। पर दहेज के लोलो पे ये लोग पैसा ले भी ले तो उसके बावजूद भी और मांग करते हैं, और मांग कैसे पूरी की जाए, क्योंकि बिटिया भी किसी की होती, किसी जिगर का अंश होती है, वो अपनी जिंदगी भर की सारी पूंजी को एकत्र करके अपनी बिटिया की शादी में खर्च करता है। और उसके बाद जिस तरह से बिटिया को कोई त्याग देता है, बिटिया को कोई मार देता है, बिटिया को कोई परेशान करता है, मारता पीटता है, और जब वो जख्म माँ बाप देखते हैं तो उनके दिल पे क्या गुजरती है ये माँ बाप जानते होंगे, या फिर वो बिटिया जिस पर जख्म दिए गए हैं। तो मेरा कार्यक्रम के माध्यम से केवल एक ही बात कहना चाहता हूं कि जो ये दहेज प्रथा है, इसको ख़त्म करने की जिम्मेदारी केवल हमारे समाज की है। हम ना दहेज लेना चाहते हैं, ना हम दहेज देना चाहते हैं, फिर हम दहेज लेते क्यों हैं? इसलिए यहाँ पर दहेज मांगना बंद करना होगा, दहेज देना बंद करना होगा, और साथ ही साथ उन लोगों को भी अपनी ज़िंदगी के रास्ते से हटाना होगा, उन लोगों से भी अपनी सलाह को लेना बंद करना होगा जो दहेज लेने और देने के लिए उकसाते हैं, जो ऐसे रिश्ते लेकर आते हैं जो धनाढ्य लोगों के होते हैं, और ऐसे लोगों को वहाँ शादी कराते हैं जो कि मजबूत होते हैं पैसे से, और जो गरीब होते हैं उनका रिश्ता ऐसे ही होता है। और उसके बाद गरीब अपनी बिटिया की अगर मौत हो जाती दहेज के चलते तो केवल केवल संघर्ष करता नजर आता है। तो यहाँ पर मेरा कार्यक्रम के माध्यम से एक ही देश की सरकार से एक ही विनती है, एक ही निवेदन है कि दहेज प्रथा को लेकर ऐसे कानून बनाएं कि वहतु नाम से शुरू हुआ ये शब्द जो कि वैदिक काल से शुरू हुआ था, ये इस आधुनिक युग में आके अपने चरम पे आके खत्म हो जाए। अगर हम चाहते हैं कि ये विशाल दानव जो कि लगातार हमारे देश की महिलाओं को निगलता चला जा रहा है, इसको खत्म करना है। इसके लिए कठोर कानून बनाने होंगे, समाज को जागरूक होना होगा और जब कठोर कानून बनेंगे, गिरफ्तारियां होंगी, दंड मिलेगा, तभी इस देश से इस कुप्रथा का अंत हो सकेगा। क्योंकि जो आंकड़े बताते हैं वो ये बताते हैं कि हमारे देश की नारी शक्ति लगातार दहेज के कारण अपनी जिंदगी को गंवाती नजर आ रही है। इसलिए आने वाले समय में शपथ लीजिए कि ना दहेज लेना है और ना दहेज देना है, और अगर कोई दहेज लेता या देता पत-, पता भी चलता है तो उसकी शिकायत करिए। और साथ ही साथ मैं तमाम जो लड़कों के बाप हैं, जो लड़के के पिता हैं, जो शादी करना चाहते हैं, उनसे भी अपील करना चाहूँगा कि दहेज को नहीं, अपनी बहू को ही अपनी लक्ष्मी समझिए। और पिता को भी, जो लड़की के पिता है, उनको भी ये सलाह देना चाहूँगा कि एक बात हम रखें कि जो भी आपकी लड़की को ब्याहने आता है, अगर वो दहेज माँगता है तो निश्चित रूप से ऐसे दहेज के दानवों के हाथ में अपनी बिटिया का हाथ न दे, अपना अपना ऐसा कन्यादान मत करे कि आगे जाके उस कन्या का पूरा पूरा दान ही हो जाए, यानी कन्या इस दुनिया से ही विदा हो जाए। तो ऐसा दान से अलग रहना है और दहेज के लोलुप लोगों से अपनी बिटिया को शादी नहीं करनी है। और साथ ही साथ इस गवर्नमेंट से, सरकार से भी मैं उम्मीद कर दूंगा कि आने वाले समय में उन्नीस सौ इकसठ का जो कानून है उस पर कुछ संशोधन करके ऐसी धाराएं बढ़ाई जाएं, ऐसी व्यवस्था लाई जाए कि लोग दहेज लेने से पहले चार बार सोचें और डरें, क्योंकि जब तक दंड नहीं मिलेगा तब तक परिवर्तन नहीं होगा, और जब तक परिवर्तन नहीं होगा तब तक प्रथा खत्म नहीं होगी, और जब तक प्रथा खत्म नहीं होगी तब तक विकास नहीं होगा, और जब तक विकास नहीं होगा तब तक हम एक विश्वगुरु बनने का सपना नहीं देख सकेंगे। तो आज की चर्चा में इतना ही। मुझे दीजिए अनुमति, नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।